नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि यूपी अनुदेशक भर्ती बहाली जो है वो आ चुकी है। तो फ्रेंड आज हम लोग इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे और बात करेंगे फ्रेंड कि यूपी जो अनुदेशक भर्ती आई है ये सी I T S अनिवार्य होगा कि नहीं होगा, इसमें पेट लागू होगा कि नहीं होगा और इसमें जो है ये कौन से डिपार्ट इसको भर्ती में लाएगा, तो सारा कुछ हम लोग आज इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर नए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और फ्रेंड आप सभी से कहना चाहेंगे कि अगर आप लोग असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग के लिए हमारे चैनल पर सिलेबस के अकॉर्डिंग बुक तैयार की गई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। या फ्रेंड अगर बात की जाए तो आप लोग अगर पेड कोर्स अभी तक नहीं लिए हैं तो ले लीजिए, जिसमें आपको जो है बुक की पीडीएफ भी साथ में दी जाएगी और ये पूरा पेड कोर्स जो है आपको मात्र एक हज़ार रुपये में दिया जा रहा है, तो आप लोग लेना मत भूलिएगा। बाकी बात की जाए फ्रेंड तो काफ़ी बच्चे मेरे पास कमेंट करते हैं एग्जाम से रिलेटेड, तो असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन की एग्जाम हमारा जो है जन बात की जाए तो फरवरी के लास्ट वीक में हंड्रेड परसेंट में हो जाएगा। तो हम लोग आज इसको विस्तार से चर्चा करते हैं कि अनुदेशक भर्ती में क्या-क्या चीज़ें अनिवार्य कर दी गई हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं ये जो है पेपर का कटिंग, इसमें देखिए क्या-क्या बताया गया कि अनुदेशक में आईटीआई में अनुदेशक पद पर भर्ती के लिए सीआईटीएस की अर्हता अनिवार्य। तो सी आई I T I में प्रशिक्षण अनुदेशकों को पदों पर भर्ती के लिए अब C I T S craft instructor training scheme की अर्हता अनिवार्य होगी। यही नहीं, चयन में शैक्षिक अर्हता के प्राप्तांकों के स्थान पर लिखित परीक्षा के प्राप्तांकों को अधिक महत्व दिया जाएगा। इसके साथ ही अन्य नई अर्हताएं भी तय कर दी गई हैं। इसके लिए उत्तर प्रदेश राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अनुदेशक और फोरमैन अनुदेशक सेवा नियमावली 2021 को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। पूर्व में अनुदेशकों के चयन में शैक्षिक अर्हता के तहत आईटीआई, डिप्लोमा आदि के प्राप्तांकों को तरजीह दी जाती थी, जो कि अब नहीं मिलेगी। मात्र सीआईटीएस जिसकी परीक्षा व मूल्यांकन भारत सरकार के अधीन किया जाता है, उसके प्राप्तांकों को वरीयता दी जाएगी। नई नियमावली भारत सरकार के निर्देश अनुसार बनाई गई है। इससे <clears throat> इसे वित्त कार्मिक न्याय से अनुमोदन के लिए कैबिनेट ने मंजूरी दी है। तो फ्रेंड बात की जाए तो अब विस्तार से मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो है सीआईटीएस अनिवार्य कर दिया गया है, जिसमें फ्रेंड जिन स्टूडेंट के पास सीआईटीएस होगा वही बच्चे इसमें जो है फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। बात की जाए तो इसमें जो है आपके जो सीआईटीएस और आईटीआई से बीस परसेंट इसमें लिया जाएगा, आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद अस्सी परसेंट आप कह सकते हैं अस्सी नंबर आपको जो है लाना होगा, कहाँ से, वो आपको रिटन टेस्ट देना होगा, एग्जाम देना होगा, तभी आप जो है इसमें फाइनल पे पहुंचेंगे। तो फ्रेंड बात की जाए तो इसमें सीआईटीएस भी अनिवार्य कर दिया गया है और आपके जो वेटेज है वो सारा कुछ इसमें बता दिया गया है। और बात की जाए फ्रेंड तो इसमें पेट लागू होगा कि नहीं होगा और कौन से डिपार्ट इसको जो है चयनित करेगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो हमारा यूपी ट्रिपल एस सी है, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी वो जो है इसको भर्ती कराएगा, ठीक है, उसके ज़रिए इसकी भर्ती होगी। तो यूपी ट्रिपल एस सी में आप भी जानते हैं अभी जो है पीईटी को लेकर जो है एग्जाम कराया गया है, पीईटी, ठीक है। तो पीईटी का जो एग्जाम कराया गया तो यूपी ट्रिपल एस सी ने ही कराया है। और जब यूपी ट्रिपल एस सी उसको निकालेगी, बहाली कराएगी, तो उसमें जो है क्या होगा फ्रेंड, आप लोग का जो है पेट लागू कर दिया जाएगा। तो ऐसे में बहुत से बच्चे ऐसे हैं, अस्सी परसेंट आप कह सकते हैं कि पेट ही नहीं, मतलब एग्जाम ही नहीं दिए हैं, पेट का एग्जाम ही नहीं दिए हैं। तो आप समझ सकते हैं सिर्फ बीस परसेंट बच्चे ही एग्जाम दिए हैं। तो ऐसे में जो है पेट हंड्रेड परसेंट लागू होगा, पेट लगे इसमें रहेगा। उसके बाद जो है जब बीस परसेंट होगा तो काफ़ी सीटें, पच्चीस सौ सीटें आपकी आ रही हैं, पच्चीस सौ सीटें आप समझ लीजिए, जब पच्चीस सौ सीटें आएंगी तो ऐसे में काफ़ी सीटें आपकी खाली चली जाएंगी। तो आप मान के चलिए तो इसमें पेट हंड्रेड परसेंट रहेगा और आप लोग का जो है पच्चीस सौ सीटें आने वाली हैं, पच्चीस सौ सीटें इसमें आ चुकी हैं, मतलब आप कह सकते हैं। और बात की जाए तो आपका सी टी आई मतलब C I T S hundred percent अनिवार्य है, इसमें सारा कुछ डिस्कस कर दिया गया है। और रिटन टेस्ट इसमें आपका दी-, देना होगा। तो फ्रेंड आप जानते हैं सारा कुछ इसमें जो है आपको बता दिया गया है। अब आपकी क्या राय है आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। बाकी फ्रेंड पहले ये होता था डिप्लोमा और जो ITI के बच्चे होते थे वो सारा इसमें बात की जाए तो आप लोग एक्सपीरियंस लगा के इसमें फॉर्म फिलअप कर देते थे, तो ऐसा अब नहीं होगा। अब इसमें सी टी आई मतलब सी I T S अनिवार्य कर दिया गया और पेट इसमें हंड्रेड परसेंट लागू कर दिया गया है। मतलब यूपी ट्रिपल एस सी भर्ती जब भी निकालेगी, मान के आप चलिए कि उसमें जो है पेट हंड्रेड परसेंट होगा। और अगर पेट इसमें नहीं लागू होगा यूपी ट्रिपल एस सी में तो फिर आप मान के चलिए इसके लिए विवादित हो जाएगा और ये भर्ती कोर्ट में चली जाएगी, आप लोग भी जानते हैं। तो ऐसे में जो है ये पेट हंड्रेड परसेंट लागू कर देगा। तो ये थी फ्रेंड जो है हमारी तरफ से आप जानकारी। अगर आपकी कोई राय हो तो ज़रूर आप कमेंट करिएगा। चैनल पर नए तो जरूर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी फ्रेंड आप लोग अगर असिस्टेंट बोर्ड टेक्नीशियन तैयारी करें तो आप लोग करते रहिएगा। आप लोग का पेपर जो है फरवरी में हंड्रेड परसेंट लास्ट वीक में हो जाएगा। बाकी आप लोग के लिए हमारे चैनल पे पेड कोर्सेज और बात की जाए तो असिस्टेंट बोर्ड टेक्नीशियन की बुक भी सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार की गई, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी कोई क्वारी कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे पास कमेंट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। So thanks for watching and bye bye.